फ़ोन तो नया है बट लुक्स हो चुका है इसका पुराना। तो क्या आपको भी ऐसा लगता है? क्या आपको भी अपने फ़ोन को यूज़ करने पे लगता है भाई वही पुराना चीज़ कितनी बार यूज़ करूँ? तो आज हम लोग बात करने वाले हैं पांच ऐसे एप्लीकेशन के बारे में जिसकी मदद से आप अपने फ़ोन को Customize कर सकते हैं। जी हाँ, कस्टम जी हाँ, Customization Android के लिए सबसे मेजर थिंग होता है और अगर आपके पास Android Phone है और अगर अपने फ़ोन में आप Customization नहीं करते हैं तो क्या काम का यार Android Phone रखने का। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे अपने फ़ोन को एक नए लुक में लगा सकते हो। फ़ोन पुराना होगा लेकिन लुक आपको कुछ नया देखने को मिलेगा अंदर से। तो video में बने रहना। आज के इस video Customization के ऊपर है, Android Phone को कैसे Customize कर सकते हैं कुछ इस तरह के लुक में। तो वीडियो बहुत ही क्रेजी होने वाला है, बहुत ही कमाल कमाल के एप्लीकेशन इस video में आपको देखने को मिलेंगे। तो चलो फिर शुरू करें। तो दोस्तों, क्या आप भी बोर हो चुके हैं अपने पुराने स्टेटस बार से? मतलब हर एक फ़ोन में स्टेटस बार तो देखने को मिलता है लेकिन बहुत ही ज़्यादा ये ओल्ड फैशन टाइप का हो गया है। मतलब कॉमन स्टेटस बार कितना दिन आप देखोगे। तो आज आपके स्टेटस बार में कुछ रंगत हम लोग लाते हैं, कुछ चेंजेस करते हैं। हमारा जो पहला एप्लीकेशन आता है उसका नाम है Mi Control Center. मतलब ये Xiaomi का कंट्रोल सेंटर है और इतना कमाल का स्टेटस बार आपको बना देता है, मतलब पूरा लुक ही चेंज कर देता है। बात करते हैं कि कैसा आपको देखने को इसमें स्टेटस बार मिलता है। सिंपल इंस्टॉल करो, परमिशन कुछ ग्रांट करो और आपको आपका पूरा Customization हो जाएगा आपका स्टेटस बार। मतलब बस ऊपर से स्वाइप करो, आपका पुराना स्टेटस बार देखने को नहीं मिलेगा, Xiaomi का नया स्टेटस बार आपको देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं इसमें आपको फीचर क्या देखने को मिलता है। मतलब फीचर तो भरपूर आपको मिलता है। सिंपल ऊपर से नीचे स्वाइप करो, स्टेटस बार का पूरा चेंज और आपको बहुत ही बड़े बड़े आइकॉन्स देखने को मिलेंगे हर एक चीज़ का। तो इसमें आपको टोटल दो स्टेटस बार का स्टाइल देखने को मिलेगा। सबसे पहला आपको मिलता है कंट्रोल सेट का स्टाइल और दूसरा है आपको कंट्रोल सेंटर। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कंट्रोल सेंटर पर रखना थोड़ा ज़्यादा मिनिमलिस्टिक लगता है। और इसमें आपको बहुत सारे Customization भी देखने को मिलते हैं। जैसे लेआउट्स के अंदर आप जाओगे तो आप बहुत सारा अदर फीचर्स को भी एक्सेस कर पाओगे। जैसे कि आप यहाँ पे डेट और टाइम शो करा पाओगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो इंटरनेट स्पीड मीटर शो करा पाओगे। ऐसा बहुत कुछ आपको फीचर देखने मिल जाएगा। तो अगर आप बोर हो चुके हो अपने पुराने स्टेटस बार से ना, तो इसमें एक नया लुक चेंजेस करना है तो Mi Control Center आपके लिए बेस्ट रहने वाला है, वेल ऑप्टिमाइज्ड है और बहुत ही कमाल का रिस्पॉन्स भी करता है। तो इसे भी आप ट्राई कर सकते हो। सभी एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखो, Customization में अगर लॉन्चर इंक्लूड ना होना तो Customization किस काम का भाई। हमारे भी इस लिस्ट में एक लॉन्चर इंक्लूड मैंने किया है जो है Wide Launcher. मतलब ये एक ऐसा लॉन्चर है जो आपके फ़ोन को थोड़ा बड़ा ही दिखाता है यार। मतलब वाइड में आपका पूरा फ़ोन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। मतलब इसमें आपको बहुत सारा अदर अदर फीचर्स देखने को मिलते हैं और देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर ही मतलब पूरा डिजाइन फोन का चेंज हो चुका है और बहुत सारे यहाँ पे छोटा छोटा आइकॉन्स देखने को मिल रहा है और बहुत सारा यहाँ पे टास्क आप परफॉर्म कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एक इंटर टेक्स्ट लिखा हुआ है, ये एक नोट पैड जैसा आप बोल सकते हो, इसमें कुछ भी आप टाइप करके सेव कर सकते हो। यहाँ पे आपको टाइम देखने को मिल रहा है, नीचे में बहुत सारा एप्लीकेशन देखने को मिल रहा है एक फॉर्मेट के अंदर और बहुत सारा यहाँ पे चीज़ है जो आप एक्सेस कर पाओगे और सभी कुछ एक्सेसिबल है। बस यही एक लुक नहीं है, आपको इसके अंदर मल्टीपल थीम्स भी देखने को मिलते हैं। प्रेस एंड होल्ड करके रखो, थीम्स के ऑप्शन में जाओ और आपको बहुत सारे यहाँ पे थीम्स देखने को मिलेंगे, मतलब बहुत ही सारे, लिटरली बहुत ही सारे आपको थीम्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे कुछ, अगर ये मैं थीम लगा देता हूँ तो फ़ोन का पूरा लुक ही चेंज हो गया यार, मतलब बहुत सारा आयरन मैन का यहाँ पे थीम है और आप देख सकते हो कुछ इस तरह का आपका फ़ोन बन जाएगा। अगर मैं इसे यूज़ में क्लिक कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ तो आपका पूरा फ़ोन चेंज हो जाएगा इस आयरन मैन थीम में, और देखने में ना सच में बहुत ही क्रेजी लगता है। तो जाओ इसको भी यूज़ करो, Wide Launcher नाम है, और अपने फ़ोन को एक नए लुक में कन्वर्ट करो और मज़े करो। और क्या बोलूँ, तो देखो Customization में लॉन्चर तो इंपॉर्टेंट होता ही है, साथ में वॉलपेपर का भी सबसे बड़ा रोल होता है। वॉलपेपर भी अच्छा आपका लॉन्चर में होना चाहिए ना, मतलब फ़ोन्स में सबसे पहले क्या देखा जाता है, फ़ोन नहीं, फ़ोन के अंदर का लॉन्चर देखा जाता है। तो इसके लिए भी एक कमाल का एप्लीकेशन है जिसमें आपको वाइड कलेक्शन देखने को मिलते हैं वॉलपेपर्स का। इस एप्लीकेशन का नाम है DopeWall. जी हाँ, DopeWall, एना विना डोप सोप मारिया करो वो गाना वाला नहीं, यह है DopeWall. बात करते हैं इस एप्लीकेशन के बारे में कि इसमें आपको क्या अच्छा और कैसे कैसे कलेक्शंस देखने को मिलते हैं। इसमें आपको सुपर हीरोज का भी देखने को मिल जाता है वॉलपेपर, मिनिमलिस्टिक वॉलपेपर्स भी है, फोर के वॉलपेपर्स भी अवेलेबल है और बहुत ही तरह के मतलब एब्स्ट्रैक्ट वॉलपेपर्स भी है, मिनिमल वॉलपेपर भी है और बहुत ही सारा है। और आपका फेवरेट, मेरा फेवरेट आयरन मैन का भी आपको वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं कुछ कलेक्शन के ऊपर, तो जैसा कि आप देख सकते हो वॉलपेपर तो आपको बहुत ही शानदार मिलता है और क्वालिटी भी नो डाउट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो एक वॉलपेपर मैं आपको लगा के दिखाता हूँ और अभी जो करेंटली मेरे फ़ोन में लगा वॉलपेपर इसी के अंदर है, जैसा कि देख सकते हो क्वालिटी बहुत ही कमाल का है। तो एब्स्ट्रैक्ट वॉलपेपर मैं यहाँ पे लगाता हूँ तो वो थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है मेरे को, एब्स्ट्रैक्ट वॉलपेपर पसंद है मेरे को पर्सनली। तो ये वाला बहुत ही मेरे को अच्छा लग रहा है, सेव एज कर देता हूँ और होम स्क्रीन कर देता हूँ। इस एप्लीकेशन का एक और बेनिफिट है कि आप इस वॉलपेपर को अपने गैलरी में भी रख सकते हो और किसी और फोन में लगाना है तो बिना एप्लीकेशन को डाउनलोड किए अपना फेवरेट वॉलपेपर शेयर करो और उनके फ़ोन में लग जाएगा, जो बहुत ही अच्छा फीचर है। जैसे देखते हैं यहाँ पे वॉलपेपर सेट हो चुका है और देखने में ना लिटरली देखने में बहुत ही ज़्यादा कमाल का बना जाता है। मतलब फ़ोन का लुक सबसे ज़्यादा चेंजेस होता है वॉलपेपर से और वॉलपेपर कलेक्शन आपको भी रखना चाहिए। तो ये था डोप वॉलपेपर। तो आपका कौन सा फेवरेट वॉलपेपर एप्लीकेशन है जरा कमेंट कर दो, हम भी इंस्टॉल कर लेंगे और क्या। तो जो हमारा अगला एप्लीकेशन आता है उसका नाम है LiquidTeardown. मतलब ये एक ऐसा एप्लीकेशन है जो आपके फोन को एक नेक्स्ट लेवल का लुक में कन्वर्ट करवा सकता है। ये बस काम करता है चार्जिंग के टाइम। जी हाँ, चार्जिंग के टाइम आपका फोन का इंटरनल्स देखने को मिलेगा चार्जिंग होते हुए। मतलब फोन तो बहुत ही नेक्स्ट लेवल का आपको मिल जाता है, क्रेजी। जैसे कि जेरी रिक आपको देखने मिलता है, जेरी रिक का अगर आपने वीडियो देखा है जो फोन का टीयर डाउन करते हैं, फोन को तोड़ मोड़ करते हैं, तो उनमें आपको देखने को मिलता है टीयर डाउन। लेकिन आपको इसमें बाय डिफॉल्ट आपके एओडी के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में आपका फोन का इंटरनल देखने को मिलेगा। हाँ, तो जैसे आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपके फोन का नाम, साथ में आपको प्रीव्यू बटन भी देखने को मिलेगा। जैसे आप प्रीव्यू बटन में क्लिक करोगे तो आपको एओडी का देखने को मिल जाएगा ऑप्शन कि कैसा आपको प्रीव्यू होने वाला है। सबसे अच्छी बात क्या है कि फोन में आपको बहुत ही कमाल का लुक लगा देता है, जैसे आपका फोन चार्जिंग होता है। लेकिन इसकी खराब बात यह है कि ये हर एक फोन को सपोर्ट नहीं करता है। फिलहाल इसमें limited amount of phone support करते हैं। तो जाओ चेक करो क्या आपका फोन है। वन प्लस का मैक्सिमम फोन्स अवेलेबल है, Redmi के बहुत ही कम फ़ोन है, Redmi Note 9 सीरीज इसमें आपको सपोर्ट करता है और कुछ कुछ फ़ोन्स है, लेकिन बहुत ही कमाल का है, जाके आप चेक करना और मुझे बताना मत भूलना कमेंट में क्या आपका फ़ोन सपोर्ट किया। LiquidTeardown phone बहुत ही नेक्स्ट लेवल का क्रेजी है, जाओ यूज़ करो, पर्सनली मैं भी यूज़ कर रहा हूँ। तो आज की इस video में हमारा आखिरी एप्लीकेशन आता है जिसे आप यूज़ कर सकते हो अपने फ़ोन को Customize करने के लिए, वो है Super Status. Super Status एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसकी मदद से आप अपने स्टेटस बार में जेस्चर्स लगा सकते हो। जी हाँ, लेफ्ट टू राइट स्वाइप करोगे तो आपका यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ब्राइटनेस एडजस्ट होगा, राइट टू लेफ्ट करोगे तो वॉल्यूम एडजस्ट होगा। ऐसे बहुत सारे जेस्चर्स आप लगा पाओगे। सिंपल इंस्टॉल करो और एप्लीकेशन को ओपन जैसे ही करोगे तो इसमें आपको बहुत ही कमाल का देखने को फीचर्स मिल जाएगा। तो स्टार्ट बटन में क्लिक कर देना, परमिशन ग्रांट कर देना और यहाँ पे आपको जेस्चर्स का बटन देखने मिलेगा। जैसे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे कमांड देखने मिल जाएंगे। सिंगल टैब में क्या होना चाहिए, जैसे कि मैंने रखा है डू नॉट डिस्टर्ब ऑन हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं मैं सिंगल टैप करूंगा स्टेटस बार में तो डू नॉट डिस्टर्ब मेरा फोन में ऑन हो जाता है, जो बहुत ही कमाल का फीचर है। डबल टैप में क्या होना चाहिए, लॉन्ग प्रेस में क्या होना चाहिए, लेफ्ट टू राइट स्वाइप करोगे तो क्या होगा, राइट टू लेफ्ट स्वाइप करोगे तो क्या होगा। जैसे कि देखते हैं यहाँ पे मैं लेफ्ट टू राइट स्वाइप करूंगा तो यहाँ पे ब्राइटनेस मेरा इंक्रीज होता है, डिक्रीज होता है, जो सच में देखने में बहुत ही कमाल का लगता है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे जेस्चर लगा के रखा हूँ कि जैसे मैं अपने फिंगर से लेफ्ट टू राइट अपने स्टेटस बार में करूंगा तो ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाता है और राइट टू लेफ्ट करूंगा तो ब्राइटनेस डिक्रीज हो जाएगा। मतलब एक नया वे है अपने फोन का ब्राइटनेस को एडजस्ट करने के लिए। साथ में ब्राइटनेस नहीं, आप बहुत सारे काम कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे होंगे इस video में मेरे फोन में ये ब्लू लाइन आपको देखने को मिल रहा है। ये ब्लू लाइन इंडिकेट करता है मेरे बैटरी परसेंटेज। जी हाँ, ये भी आप इसी Super Status एप्लीकेशन से कर पाओगे। सिंपल आपको कुछ करना नहीं है, आपको यहाँ पे बैटरी बार में जाना है और इसे ऑन कर देना है और आप कोई भी कलर यहाँ पे चॉइस कर सकते हो जो बहुत ही अच्छा देखने में लगता है। आपका बैटरी परसेंटेज यहाँ पे एक लाइन में देखने को मिल जाता है। बहुत सारे Customization है, एक एक करके मैं इसमें बताने जाऊँ तो video बहुत ही लंबा हो जाएगा, लेकिन सबसे अच्छा फीचर है जेस्चर्स आप लगा सकते हो, हर एक बटन हर एक एक्शन परफॉर्म करेगा, जो बहुत ही कमाल का फीचर है। हाँ, तो कुछ इस तरह के आपको देखने मिलते हैं पांच एप्लीकेशन जिसकी मदद से आप अपने फोन को एक नई लुक में लगा सकते हो। और इन पांचों में से कौन सा एप्लीकेशन आपको सबसे ज्यादा अच्छा लगा और कौन सा एप्लीकेशन आप अभी तुरंत जाके डाउनलोड करने वाले हो, जरा कमेंट करके जरूर बताना। video में थोड़ा ज़्यादा मजा ही आ गया ना तो video को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ शेयर करना और उनके फ़ोन को भी नया बनाना। और क्या, video पसंद आए तो video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, और हाँ सब्सक्राइब करना सबसे ज़्यादा कंपलसरी है, दबा दो यार। और क्या, और हाँ घंटे बटन को टन से बजाना मत भूलना, बजाना तभी नोटिफिकेशन आएगा। और हाँ, ऐसे वीडियोस क्या मैं रोज़ाना बनाऊँ, रोज़ाना नहीं लेकिन हाँ वीकली मैं बना सकता हूँ अगर आप बोलो तो। देखता हूँ कितना लोगों का कमेंट आता है। तो ठीक है Viewers, मिलते हैं, चल करते हैं अपने ऐसे किसी नेक्स्ट video में। Thanks for watching, hi fi. और हाँ, इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया, आ रहा होगा यहाँ पे, फॉलो आप चाहें तो कर सकते हो। बाय।